नमस्कार मैं हूँ आचारिय भूशन कौशल और आपका बहुत-बहुत स्वागत है एस्ट्रो तक में आज हम बताना जा रहे हैं आपके मन में इच्छा हो कि मेरा अपना आलिशान मकान बन जाए एक आलिशान फ्लैट आपको मिल जाए तो क्या उपाय करें इस पर आपको बता रहा हूँ एक एक चीज आप नोट करना आपका बहुत ही सुन्दर मकान एक बंगला बन जाएगा बहुत ही आप अच्छे आलिशान तरीके से रहेंगे पहला उपाय अगर आप बहुत बड़े मकान और फ्लैट के मालिक बनना चाहते हैं काले धागे में एक सो आठ लॉंग की एक माला बनाकर मा दुर्गा जी को चढ़ा देना और ओम दुन दुर्गाय नमग का जाप करना रोज दुर्गा जी की पूजा पाट करना उनको भोग लगाते रहना आपका अपना मकान बहुत ही जल्दी बन जाए इसके अलावा शनी को बलवान करना जाँ चीए शनी को बलवान करने के लिए शनी आप पे महर्वान हो जाए आंखों में काजल लगाया करो मही काजल ल क confession का देब्लबान कर सकते हैं का जहल में बीफ़ार बनेंगा और जो कुछतादाना मघ्री बनेगा कि क्या करने है कि एक नई इट खरीद के लाएं, और इट को अच्छे से धोले, सापसुत्रा कर लें, और उसको ले जाए शनी मंदिर, शनी वार के दिन उस इट की वहाँ पूजा करवाएं, और पूजा करवा करके, घर में आ करके, आपको नौर्थिस्ट कोने में, उत्तर पुरब कोने में, यानि इशान कोन में उस इट को रखें, रोज उस पर धूब दिखाया करें, बहुत जल्दी आपका अपना मकान होगा, और भी अचुक उपाय बताता हूँ आपको, यह उपाय करने से जरूर आपका अपना फ्लैट, अपना मकान होगा, आपको किराय पे नहीं रहना शनी ग्रह कारक होता है, अपने मकान का फ्लैट का कारक कौन ग्रह होता है, शनी ग्रह, तो आप किसी भैस को जो कि शनी का कारक माना गया है, शनी का वाहन भी माना जाता है, भैस को शरीवार को गुर रोटी खिलाए, भैस को प्रसंद करें, शनी की कृपा होगी आपका अप शुक उपाय करना चाहते हैं यह उपाय तो जरूर काम आईगा पका अपना फ्लैट जरूर बनेगा अपना मकान जरूर्बनेगा कि हर्णिवार पीपल के पेड के नीचे जाकर के एक सर्चो का तेल का दीपक जला कर आये और ओम शम्शन इच्राइगी नमः ओम शम्शन इच्राइगी नमः का वहां बैठके जाप कर ले तो भई आपका अपना मकान जरूर बनेगा इस तरह से आपने जाना कि अगर आपको अपना मकान चाहिए तो क्या-क्या उपाय करने और इपाय वड़े कारगर है और आपको जरूर अपना मकान बनेगा अपना बंगला बनेगा अपना फ्लैट बनेगा लेकिन मुझे इजाज़त दो मैं कल फीर आओंगा एक निया विश्यले के आपके जिंदिगी में फाइदा पहुचाने के लिए नमस्कार राम राम